हाई फ्रेंद्स वेलकम टो कोटो मैथ आप सब कैसे हैं मैं बहुत अच्छी हूँ तो आप लोग याद होगा पिछले हफ़े पिछले वीडियो में मैंने टाइम चैप्लर से वीडियो बलाया था ताइम चैप्लर का कांसेट केर किया था कैसे क्लॉक देखते हैं याद होगा ये क्लॉक मैंने समझाया था कैसे टाइम देखते हैं कहां पर बड़ा वाला हैं चोटा वाला हैं कहां कहां हो तो कैसे टाइम समझ सकते हैं बच्चों का हम कैसे समझा सकते हैं तो मैंने बोला था कि ये ग्रेड टू में इंट्रड्यूस होता है ग्रेड वान में इंट्रड इस बतात है quarter past and quarter two तो इस वाले वीडियो में मैं उसी का second part आप लोगों को बताऊ कि जैसे quarter past quarter two होता है वैसे ही half past half 30 minutes होता है तो half past होता है या अगर 15 minutes हो गया है तो जैसे अभी 9.15 हो रहा है तो हम यह भी कह सकते 15 past 9 या ऐसे करेंगे तो 30 past 9 या half past 9 तो यह चीज़े भी होती है जब हम बच्चों को समझाते हैं कि clock कैसे देखना है तो यह जो कुछ terms है जो questions में भी पूछे जाते हैं exams के exam paper में, question paper में यह questions होते हैं half past 9 बताऊ क्या होता है तो half past 9 होगा 9 hours and 30 minutes so as in, हम समझ सकते हैं या बच्चों को समझा सकते हैं कि clock कैसे देखना है clock देखना बहुत आसान है बट जब वो questions में जब पूछा जाता है तो बच्चे confused हो जाते हैं तो यह confusion ना हो, बच्चे जो terminologies है, English में जो terminologies use होता है for clock, for time, वो आज हम देखे गए तो आज मैं कुछ questions आप लोग के साथ discuss करूगी तो normally exams में आते हैं तो clock जैसे हम समझा देते हैं बच्चों को बट जब वही चीज questions में पूछा जाते हैं तो बच्चे confused हो जाते हैं तो चली आज कुछ questions मैंने prepare किया है जो questions exams में आते हैं तो आप लोग देखिए ये video और questions को में देखिए कैसे मैं solve करती हूँ और ताकि बच्चों को help मिले वो समझ सके कि कुछ terminologies जो होते हैं वो कैसे समझना है और उनके basis पे कैसे answers देखिए तो चली और जादा time waste नहीं करूँगी मैं आप लोग को questions दिखाती हूँ और उनको solve करके भी दिखाती हूँ तो वीडियो को please end तक देखिए और अगर कोई queries है कोई questions है तो मुझे comments में पूछिए मुझे बताइए मैं उनको answers करूँ दिखाती है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like कीजे शेयर कीजे और मेरे channel पे अगर नए है तो please subscribe कीजे तो चलिए कुछ questions देख लेते हैं और उनके answers कैसे solve करते हैं आप देखिए तो friends तो यहां पर आप लोगों देख सकते हैं यहां पर मैंने कुछ questions आप लोगों के लिए तयार किया है तो यह सभी chapter time chapter से है और grade 2 के ही exams में इससे questions आते हैं तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं यहां पर मैंने 10 questions लिखे हैं रखें हैं आप के लिए दो चलिए देख लेते हैं तो यहां पर जैसे थीन क्लॉक्स तिये हुए है अलग अलग time show हो रहा है तो जैसे इन में इस तरह की questions में क्या होता है जैसे हैं पर लिखा है for the time on clock A to look like the time on clock B one hour has to pass similarly for the time on clock B to look like the time on clock C one hour has to pass so how many hours need to pass for 3 o'clock to become 5 o'clock तो यहां पर फिर्स वाले clock में 3 है दूसरे में 4 लगा हुआ है for 4 p.m. या 4 a.m. जो भी है और इधर 5 बज रहे हैं तो इस वाले clock से clock A से clock C तक जाने के लिए कितने घंटे तो 3 बज़े से 4 बज़े तक होता है एक घंटा और 4 बज़े से 5 बज़े तक होता है एक घंटा तो एक घंटे का मतलब क्या होता है हमें सबको पता है कि एक घंटे का मतलब है 1 hour का मतलब क्या होता है 60 minutes तो यहां पर 2 घंटे है 2 hours का मतलब हो जाएगा 2 multiply by 60 जो होता है 120 minutes तो अगर ऐसा question में है कि कितने घंटे तो answer होगा 2 hours और अगर लिखा होता है question में कि कितने minutes तो होगा 120 minutes तो इस तरह की questions में जहां पर clocks दिया होता है और time पूछते हैं कि अभी इस clock में इतना बजा है और इस clock में इतना बजा है तो दोनों में कितना difference है तो हम ऐसे calculate कर सकते हैं तो चलिए next question देखते हैं यहां पर भी clocks दिया हो है observe the change in time shown from clock A to clock B to clock B to clock D यहां पर 4 clocks हैं चारों में कुछ-कुछ time दिखा रहा है यहां पर कुछ time है यहां पर कुछ यहां पर सकते हैं तो हमें यस यह observe करना है कि इस घड़ी से इस घड़ी में कितना change हुआ है तो यहां पर यहां तो यहां पर दिखिए 3.15 बज रहा है 10 मिन्स पास किया है तो 3.25 हुआ है फिर 3.35 फिर 3.45 तो similarly for time तो सब में 10-10 मिनट का difference तो हमें अगर question पूछा गया how many minutes need to pass for 3.15 to become 3.45 तो बस हमें add करते वे चलदा है तो 3.15 से 3.25 10 minutes फिर यहां पर 3.35 तक और 10 minutes तो होगे 10 plus 10 20 फिर यहां पर 3.45 से और 10 minutes पास कर गये है तो टोटल हमारा जितना 3.15 से 3.45 तक कितना हुआ 30 minutes का duration तो ऐसे question में हमें answer क्या होगा 30 minutes तो इस तरह की question में अगर आपको पूछा जाए तो answer होना चाहिए 30 minutes या अगर hour में पूछा जाए तो half hour अभी बच्चे decimal या fractions नहीं सीखे हैं तो वो simply half hour आप H-A-L-F generally hour में नहीं पूछेंगे minutes में ही पूछेंगे तो 30 minutes इसका answer हो जब यह निखे चलते हैं next question में तो 3rd question है calculate the time that has passed इसमें भी जैसे घड़ी दिखाया हुआ है पहले वाले में क्या बज़ रहा है 8-15 क्योंकि बड़ा वाला hand 3 पे है मतलब अभी भी दस बज़े नहीं है दस minute बाकी है तो हमने जैसे quarter 2 पड़ा था यह वीडियो में पिछले वीडियो में हमने देखा था है कि quarter 2 क्या होता है तो यहां पे quarter रही है हम यहां पर यह भी बोल सकते कि 10 minutes to 10 बतलब अभी भी दस minute बाकी है तो यहां पर बज़ रहे है 8-15 और यहां पर बज़ रहा है 9-15 तो दोनों में कितना अंसर है वो हमें बताना है तो कैसे बताएंगे तो यहां पर हम कैसे difference दिखा लेंगे 8-15 तो चलिए हम इसको calculate करते है तो 8-15 का मतलब है आठ बचके पंदरा मिनिट और यहां पर बज़े है 9-9 बचके 45 तो सिंपल यहां पर हमें subtraction करना है तो यहां से 45 लिखा और यहां लिखा age तो 45 और 15 अगर माइनस करेंगे यहां पर आएगा 45-15 60 और यहां पर है 9-10 तो 1RN 30 तो इसका आंसर होगा 1R और 30 इसे questions भी आ सकते हैं कि हमें subtraction या addition करके दो टाइम में difference या दो टाइम में कितना add करने से अगला टाइम होगा या कितना सब्ट्राइक करने से अगला टाइम दिसाएगा दो घड़ी दे रखिए तो ऐसे questions भी हमारे हमारे एक्जाम्स में क्लास 2 के एक्जाम्स में हाँ इसलिए नेकी question में दिखते हैं how many hours and minutes passed for 635 to become 18 तो अगर 635 हो रहा है छे बच के 35 635 अगर घड़ी में दिखा रहा है और फिर आठ दस आठ बच के 10 मिनिट होना है तो कितने घंटे और कितने मिनिट पात होंगे छे बच के 35 मिनिट को आठ बच के 10 मिनिट होना है तो यहां पर भी subtraction करेंगे कैसे करेंगे तो पहले लिखेंगे आठ बच के 10 मिनिट और 6 मिनिट के 35 अब यहां पर उल्टा है पिछले बार तो देखाते है कि जो उपर था वो बड़ा था नीचे वाला चोटा था बड़ा हो गया है तो आठ बच के 10 मिनिट को अगर हम 7 के हिजाब से लिखना चाहिए तो कैसे लिख सकते है आठ बच के 10 मिनिट मतलब 8 घंटे और 10 इसको अगर 7 आज के पॉर्म में लिखेंगे तो कितना हो जाएगा यहां पर 8 7 और 8 में एक घंटे का फ़रक होता और 10 मतलब 60 मिनिट और 70 मिनिट तो हम अगर ऐसे देखें कि 7 आज 70 मिनिट माइनस 6 आज 35 मिनिट तो अगर ऐसे हमें लिखना है तो कैसे लिखेंगे बताए चलिए हम देख लेते हैं तो मैं तो यहां पर लिखा 70 माइनस 35 होता है 35 यहां पर 5 और यह 3 और यहां पर 1 तो हमारा आंसर होना चाहिए 1 आज 35 बहुत आसान है तो 6 बच के 35 मिनिट को 8 बच के 10 मिनिट होने में कितना घंटा और कितना मिनट पास होगा एक घंटा और पैस आसान्सा ने चले जाते हैं अब लिखा है अलेक्स वेक्स आप इट 6 इन दर मौनी चूब सब्सक्राइब यहां पर चार घडिया दी हुई है लिखा है कि आलेक्स कितने बच उठता है तुबेशे बच रहे इन घडियों में कौनसे में छे बच रहे हैं हमारा आंसा घडिया कांसा इसे यहां पर कितना बच रहें यहां बच रहे हैं च्था वाला काट चुक्वालवाला हैं सिक्स पे और बड़ा वाला हैं ट्व्यल सो उग आसान है Emily decided to make some cupcakes for herself as an after school snack she began preparing them at 4.30 and the cupcakes were ready to be eaten at 5.45 how long did it take for the cupcakes to get so Emily ने start किया था अपना snack बनाना, अपना केक बनाना 4.30 और खतम कर किया 5.45 this time 4.30 ते 5.45 के भी कितना time पास हो गया वो हमें options में से बता हो तो कैसे होगा इसका answer कैसे करेंगे इसको तो इसमें भी हम subtraction करेंगे 5.45 माइनस 4.30 यह बहुत आसान है तो कि उपर वाला पड़ा है तो 45 माइनस 30 होता है 16 तो एक खंटा और 15 मिन्स तो यहाँ पर कहाँ पर अंसर है यह हमारा आस्टर कर दिया जो टाइम हमारा final है उसमें से जो टाइम हमारा दॉक्तर आपॉइंबंट पर 4.30 इप टेक्टी मिनित तुड्राइब तुड्राइब टुड्राइब टुड्राइब लेटेश्टी लेज़ फो टॉक्तर का अपॉइंबंट चार थीज पे हैं चार बच के तीज मिन्ट और उसको खलीनिक पहुचने में 30 मिनित लगतें तो उसे घर से कब निकलना चाहिए ताकि वो चार बच के तीज मिनित में क्लिनिक पहुच जाएं चार मिनित चार बजे और तीस मिनित अगर हमें करना है तो यहां पे भी हमें सब्ट्राइक्शन करना है 4.30 माइनस 60 क्योंकि 30 मिनित लगते हैं तो कुछ भी नहीं एक 30 और 30 तर्टी तट गया तो 4 पी एम हुँ या 4 एम जो भी है तो उसे घर से 4 बजे निकलना चाहिए तो इना पे आंसर होता 4 बजे वो खते निकले तभी वो साढ़े चाहर तर पहुत सकती है क्योंकि साढ़े चाहर पजे कर डॉक्तर का अपया की कि यह भी बहुत आतांता चाहिए next question when Nancy left her home for a morning walk the clock looked like this morning walk when she came back home the clock looked like this when she came back home the clock looked like this so for how long did Nancy work this is the time for walk I'm not going to be a star but I'm not going to be a so it's me I'm going to be a I'm going to be a I'm going to be a so I'm going to be a ये लिए वोग पे आसान है पाज बेदे निकले थी साथ बीस पे वो घर वापस आई तो माइनस कर दिया दो घंटे बीस मिनिट के लिए वोग पे गई यह भी बहुत आसाल आसान है next given below are the timings of a medical store in Delhi medical store के कुछ timings होता है जो हर जगा होते medical store हो या कहीं का भी store का भी हमारे पास कभी कोई हम पूच दे हैं कि कभ दुकान खोली रहेगी तो वो सब्सक्राइब को टोर क्या हर दिन ऑपन है तो साथ दिन यहां पर दिख रहा है टाइमिंग की हुए है तो इस question का क्या answer होना से कि वो सातो दिन, तो लग अलग अलग है लेकिन खुली रहती है हर दिन, अब आपको time के हिसाफ से store को visit करता है, तो बहुत ही आसान है, बस इनको follow करना है कि यहाँ पे क्या-क्या दिन लिखे हुए है और क्या-क्या time. Next question है, Jack and Julie worked on a project from 3 in the afternoon to 9.15 in the night. How long did they work on the project? 3 बजे से afternoon में start किया एक project पे और 9 बच के 15 मिनट राच में वो project खतम हुआ. तो कितना time लगा अस project को complete होने में? यहाँ पे भी हम वही करेंगे subtraction है, 9 बच के 15 मिनट से. 13 बचे माइनस करते हैं. तो 15 यहाँ पे, 3 यहाँ पे. तो 6 आर्ट और 15 मिनट से. तो हमारा option होगा 6 बच के और 15 बच्चों के एक्जाम्स में आते हैं. तो यह तो कुछ सेम्पल था. ऐसे ही क्वेशन बच्चों के एक्जाम्स में आते हैं. तो यह एक बहुती आसान था. और मुझे उमीद है आप लोगों को पस्टारा है. तो उमीद है आप लोगोंने questions देखा और उसका solution भी देखा. तो मैंने कोशिश किये हर तरह की questions को यहाँ पे लेके solve करना. तो आप लोगों कोई पी ओर questions हो, जो आप लोग चाहते हों मैं answer करूँ या उसका solution आपको नहीं समझ भी आ रहा है. तो प्लीज comments में मुझे बताइए. I'll be very happy to help. मुझे बहुत अच्छा लगएगा आप लोगो answer देने में. और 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 भी कुछ अगर आप जाना चाहते हैं इस video related या time related तो मुझे questions comments में लिखिए और मैं आपको answer करूँ. I hope आप लोगों को यह video अच्छी लगी हो. If video अच्छी लगे तो like and share और मेरे चैनल को subscribe हो. Thank you so much. आपने पुरा video देखा, मुझे सुना और यह encouragement, यह support मुझे बहुत ज़्यादा चाहिए आप लोगों से. Please मुझे encourage कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए. Thank you. Take care. आप सब अच्छे रहें, आप स्वस्त रहें. Bye bye.